तो प्रपोज्ड प्लान वाले मेथड से करना है, क्योंकि पैसा तो मेरे पास है ही नहीं, मेरे पास केवल एक ही चीज़ें लगाने के लिए वो है। और मैं बहुत सरप्राइज्ड हुआ कि यार यहाँ पर तो कुछ भी रेडी नहीं है, तो लोग प्रपोज्ड प्लान पर ही खरीद लेंगे। तो अपने प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करते हैं ना बिजनेस में, तभी वो ग्रोथ पर जाता है। हम सेल करते चले गए, प्रॉफिट जनरेट करते चले गए और धीरे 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 पैसा इकट्ठा करना शुरू कर। नमस्कार दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट किया कि सर ये बताओ आपने पहला एक्सपोर्ट कैसे शुरू किया, आप मतलब आपकी पहली डील कैसे हुई। तो वो एक्सपीरियंस मैंने आपके साथ पिछली वीडियो में शेयर किया और लोगों ने बहुत पसंद किया। बहुत सारे फॉलोअर्स का मेरे ऑफिस में कॉल आया, सर आप ये बताओ, आप तो एक ट्यूशन टीचर थे, आप स्टार्टिंग से जैसे हम आपको जानते हैं आप ट्यूशन पढ़ाया करते थे, तो आपने एक इंडस्ट्रियलिस्ट बनने का सफ़र कैसे तय किया, मतलब आपने अपनी पहला खुद का मैन्युफैक्चरिंग सेटअप कैसे लगाया। तो मुझे बहुत खुशी है कि आप लोग जानना चाहते हैं कि मेरी कंपनी कैसे एस्टेब्लिश हुई और कैसे मैंने सारा सेटअप लगाया। तो आज मैं बात करूंगा how I made my first factory and manufacturing setup, क्योंकि मैं एक ट्यूशन टीचर था और देखा जाता है कि कई बार तो बिजनेस में कई कई जनरेशन लग जाती हैं, उसके बाद भी बिजनेस का सेटअप नहीं हो पाता, बहुत बड़ी इंडस्ट्री खड़ी नहीं हो पाती। तो ये सब काम मैंने कैसे किया ये आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, इस बात को समझाने के लिए ना मैं कई बातें आपको बताऊंगा कि कैसे मैंने अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट सेट किया। हम लोग ना कॉमर्स में एक बात पढ़ते आते थे, इकोनॉमिक्स में एक टॉपिक था जिसमें दो बातें बताई जाती थी, labour intensive method and capital intensive method. एक ऐसा मेथड जिसमें लेबर की तरह मेहनत की जाती है, शारीरिक श्रम किया जाता है और तब जाके पैसा इकट्ठा करके काम शुरू किया जाता है। और दूसरा है कैपिटल इंटेंसिव मेथड, बहुत सारी पूंजी को इन्वेस्ट करते हैं और बहुत बड़ा सेटअप बहुत जल्दी तैयार कर देते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा, चाहे आप लेबर इंटेंसिव मेथड करें या कैपिटल इंटेंसिव मेथड करें, दोनों ही मेथड से सफलता हासिल की जा सकती है। ये बात हमने हमारे एजुकेशन में पढ़ी थी और मुझे पता था अगर किताबों में कुछ लिखा है तो वो बात सच है, है ना। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आप लेबर इंटेंसिव मेथड से काम करते हैं ना तो कुछ तो इन्वेस्ट करना पड़ेगा, और मैंने इन्वेस्ट किया मेरा टाइम। आपके पास दो ही चीज़ें, या तो आपके पास भरपूर पैसा है या आप वो लगाकर बिजनेस कर सकते हैं या टाइम लगाकर कर सकते हैं। और कैपिटल इंटेंसिव मेथड में क्या होता है, आप अपनी मनी को इन्वेस्ट करते हैं और बिजनेस का सेटअप शुरू कर देते हैं। ये बात तो आप लोगों ने भी बुक्स में पढ़ी होगी। तो इस बात को पढ़ने के बाद ना मेरे मन पर एक गहरा प्रभाव पड़ा कि यार कैपिटल इंटेंसिव मेथड से भी समय लगाकर बिजनेस बनाया जा सकता है। जिस तरह से पैसे से पैसा लगाकर, कैपिटल से कैपिटल लगाकर, मनी लगाकर बिजनेस का सेटअप किया जा सकता है, है ना। इसी बात पर मैं सोच रहा था कि भाई मुझे अपनी लाइफ में कुछ तो बिजनेस करना है।
उसी बीच ना मेरा एक फ्रेंड मुझसे मिलने आया, वो बोला यार हम लोग ना एक फ़्लैट ले रहे हैं और फ्लैट लेने के लिए आपको मेरे साथ नोएडा चलना है, देख के आते हैं एक बार ज़रा प्रॉपर्टी। मैंने कहा ठीक है। जब प्रॉपर्टी देखने जा ही रहे हैं तो बहुत सारी प्रॉपर्टी देखेंगे। तो भाई ये प्लान हुआ कि ठीक है हम लोग साथ में गए। मेरा संडे कोचिंग क्लास का ऑफ होता था, संडे हम लोग गए, एक प्रोजेक्ट पर पहुँचे तो वहाँ मैंने देखा वहाँ प्रोजेक्ट पर कुछ भी नहीं है, सिर्फ लैंड है। एक बहुत बड़ा लैंड है जिसकी बाउंड्री हो रखी है, वहाँ जेसीबी मशीन खुदाई कर रही है और कुछ एक लेबर वहाँ काम कर रही है, लेकिन बोर्ड होर्डिंग्स लगे हुए हैं कि कमिंग सून, है ना। तो मैंने देखा यार ये प्रपोज्ड प्लान है, यहाँ पर कुछ तो है ही नहीं। तो उसने मुझे बताया, जब हम ऑफिस में गए तो उसने एक पेपर पर पूरा हमें प्लान दिखाया कि सर हमारी इतनी सेल आने वाली है, इतने अपार्टमेंट्स आएंगे, इतने टावर आएंगे, ये ये फैसिलिटी होगी, ऐसे स्विमिंग पूल होगा, ऐसे हमारी बिल्डिंग्स के टावर होंगे, एक टावर में चार फ्लैट्स बने होंगे। बहुत सारा प्रपोज प्लान उसने बनाया और बताया कि वो बनने के बाद जो दिखेगी ऐसी बिल्डिंग दिखेगी। एक टेबल के ऊपर एक पूरा डेमोस्ट्रेशन रखा हुआ था, है ना। और उसने बताया जो एक एक फ्लैट आप देख रहे हैं उसका इंटीरियर इस तरह का होगा, डाइनिंग रूम ऐसा होगा, बेडरूम ऐसा होगा, बाथरूम ऐसा होगा, किचन ऐसा होगा, ये एंट्री होगी, मतलब सब कुछ प्रपोज प्लान पर उसने मुझे बता दिया। और मैं बहुत सरप्राइज हुआ कि यार यहाँ पर तो कुछ भी रेडी नहीं है, तो लोग प्रपोज्ड प्लान पर ही खरीद लेंगे। तो उसने बोला सर सेवेंटी परसेंट फ्लैट बुक हो चुके हैं, सिर्फ थर्टी परसेंट बचे हैं। तो मेरे मन में उत्सुकता हुई कि यार सत्तर प्रतिशत लोग वो हैं जो प्रपोज्ड प्लान पर पैसा लगा सकते हैं। और ये बात आपको भी पता है, अगर नहीं पता है तो आसपास का जहाँ प्रोजेक्ट चल रहा है ना वहाँ जाओ। फिर मैं एक और प्रोजेक्ट पर गया, वहाँ पर देखा रेडी टू मूव लिखा हुआ था, वहाँ पूरी की पूरी बिल्डिंग टावर सब कुछ रेडी था। उन्होंने कहा सर आप बैठो मेरे साथ, मैं आपको फ्लैट दिखा के लाता हूँ। वो एक दो तीन चार अलग अलग फ्लैट, अलग अलग साइट, अलग अलग लोकेशन पे उसने हमें दिखाई। तो मैं एक बात को समझ गया कि बहुत सारे लोग हैं जो रेडी टू मूव प्रॉपर्टी खरीदते हैं और बहुत सारे लोग प्रपोज्ड प्लान में प्रॉपर्टी खरीद लेते हैं। मतलब केवल डॉक्यूमेंटेशन के आधार पर, एक कैटलॉग, ब्रोशर और एक प्लानिंग के आधार पर भी वो इन्वेस्ट करने के लिए तैयार रहते हैं। वहीं से मुझे आइडिया क्लिक हुआ कि अगर भाई बिजनेस करना है ना तो प्रपोज्ड प्लान वाले मेथड से करना है, क्योंकि पैसा तो मेरे पास है ही नहीं, मेरे पास केवल एक ही चीज़ें लगाने के लिए, वो है समय और अपनी एजुकेशन। मैंने डिसाइड कर लिया कि मुझे मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट बनाना है और मुझे बहुत बड़ा फैक्ट्री सेटअप बनाना है, क्योंकि बचपन से ही ना मूवीज़ में देखते थे एक बहुत बड़ी फैक्ट्री होती है, ट्रक भी अंदर जा रहा है, लॉरी भी अंदर जा रही है, मालिक की गाड़ी भी अंदर जा रही है, और तब जाके वो फैक्ट्री में पहुंचते रहे। मेरे मन में यही प्लान था कि भाई मुझे ऐसा ही करना है। लेकिन मुझे ये समझ में आ गया कि प्रपोज्ड प्लान भी बिक सकता है, प्रपोज्ड प्लान पर भी लोग इन्वेस्ट करते हैं, है ना। चाहे आप किसी भी चीज़ में देख लीजिए, जैसे कई जगह आप शॉप पर कुछ खाने जाते हैं, पैसे देते हैं, चीज़ खरीदते रह लेते हैं, और कई जगह आप जाते हैं ऑर्डर देते हैं, प्रपोज्ड प्लान करते हैं, फिर वो बना कर लेकर आता है, है ना। तो हमने भी यही किया, मैंने पूरा डिसीजन कर लिया कि अब तो भाई बिजनेस करना ही करना है। तो सबसे पहला काम मैंने किया वो था कंपनी फॉर्मेशन। लोग ना इंडिया में जो बिजनेस करते हैं ना, वो बिजनेस शुरू कर देते हैं, बाद में उसका फॉर्मेशन और सिस्टम और मेथड को इम्प्लीमेंट करते हैं। लेकिन फॉरेन कंट्रीज़ में हमेशा बिजनेस का सेटअप ऑन डॉक्यूमेंटेशन वर्चुअल पहले तैयार किया जाता है और बाद में उसको फिजिकल शेप देते हैं। जैसे पुराने ज़माने में कंस्ट्रक्शन होती थी तो लोग बिल्डिंग बनाते थे और फिर देखते रहे इधर रूम बना दो, इधर बाथरूम बना दो, इधर किचन बना दो, ये लॉबी बना दो, ये बैठक बना दो, है ना। लेकिन आज प्रपोज्ड प्लान बनता है, पेपर पे आर्किटेक्ट पूरा ड्राफ्ट बनाता है। तो मैंने भी वही किया, एक कंपनी का फॉर्मेशन किया। स्टार्टिंग में मेरी कंपनी का नाम था ज्ञान ओवरसीज, और जब मैंने ओवरसीज वर्ड लिखा ना, उसी दिन से मेरे मन में चाहत थी कि मुझे ऐसी कंपनी बनानी जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी करे। <clears throat> कंपनी का फॉर्मेशन किया, अपनी खुद की वेबसाइट, हमारा ब्रांड है मैं मेटास लाइफस्टाइल, वेबसाइट बनाई, डिजिटल प्रेजेंस बनाई, Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram, Google AdWord, AdSense, सभी के माध्यम से अपनी सारी डिजिटल प्रेजेंस बनाकर तैयार की। उसके बाद कम इमेजेस के माध्यम से, ग्राफिक डिजाइनिंग के माध्यम से मैंने कैटलॉग तैयार करे, ब्रोशर्स तैयार करे, और ब्रोशर्स तैयार करने के साथ साथ बहुत सारे वेंडर्स से मिला जो लोग मटेरियल सप्लाई देते हैं। दोस्तों ध्यान रखिएगा, बिजनेस में ज़रूरी नहीं कि मैन्युफैक्चरिंग सेटअप आपका अपना हो। अगर आपके हाथ में सेल है तो आप आसानी से मैन्युफैक्चरिंग सेटअप बना सकते हैं। तो मुझे पता था कि अगर बिजनेस में जीतना है, बड़ी से बड़ी फैक्ट्री भी एक ही चीज़ के ऊपर खड़ी है और वो है सेल। अगर सेल होगी तो प्रोडक्शन होगा। तो मुझे फोकस करना था सेल पर, जिसके लिए सबसे पहले मैंने सैंपल्स तैयार करवाए, अपनी किट तैयार की और सेल्स टीम का सेटअप अपने ही इंस्टीट्यूट के बैक एंड रूम में बनाया। मेरे इंस्टीट्यूट में एक रूम ऐसा था जहाँ पर हम लोग सारा सामान रख देते रहे, कार्टून, डब्बे, एक्स्ट्रा सामान, एक्स्ट्रा चेयर, एक्स्ट्रा फर्नीचर सब घुसाते थे। वो सारा मैंने खाली किया और वहाँ पर एक पूरा प्रॉपर सेटअप बनाया और सेल्स सेटअप के साथ साथ लोगों को मैंने हायर किया कि भाई हम सेल्स पर काम करेंगे। उनको ट्रेनिंग दी, प्रोडक्ट क्या है, इन्फॉर्मेशन क्या है, कैटलॉग में क्या क्या बातें हैं, कैसे क्लाइंट को कॉन्टैक्ट करना है। और ये सारी चीज़ें तैयार करने के बाद हमने सर्च करना शुरू कर दिया क्लाइंट्स को। देखिए मैंने आपको बताया था कि क्लाइंट दो तरह से मिल सकता है, या तो ऑफलाइन या ऑनलाइन, और हमने दोनों ही मेथड का इस्तेमाल किया। सबसे पहले क्योंकि आप एक रूम में बैठकर काम कर रहे हैं तो आसानी से आप ऑनलाइन बायर को सर्च कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप दिल्ली जैसे शहर में बैठे हैं या उत्तर प्रदेश के किसी छोटे से, बिहार के किसी छोटे से डिस्ट्रिक्ट गांव में बैठे हुए हैं। अगर आप इंटरनेट आपके पास है तो आप वर्ल्ड से जुड़े हुए हैं। और हमने ऑनलाइन बायर्स को सर्च करना शुरू किया, कंस्ट्रक्शन कंपनी कौन सी है, बिल्डर्स कौन से हैं, आर्किटेक्ट कौन से हैं, इंटीरियर डिजाइनर्स कौन से हैं, सबको कॉन्टैक्ट करना शुरू किया। और दो तीन लोगों की टीम तैयार की जिनका काम था ऑफलाइन जाना, जहाँ जहाँ साइट बन रही है, कंस्ट्रक्शन हो रहा है, मकान बन रहा है, कोठी बन रही है, वहाँ पर हमने जाना शुरू किया। तो क्या हुआ, डायरेक्ट Sales Leads हमारे पास आने लगी क्योंकि हमारे एग्जीक्यूटिव वहाँ पर साइट विजिट करके आते थे और रेडी हमारे पास कैटलॉग था, सैंपल थे, ब्रोशर्स थे, सब कुछ हमारे पास पहले से रेडी था। तो वहाँ पर जाना, क्लाइंट को प्रपोज्ड प्लान दिखाना, क्लाइंट को कैटलॉग दिखाना, सैंपल दिखाना। और ध्यान रखिए कि जब आप एक्चुअल एसेट के साथ कहीं जाते हैं ना, तो कई जगह आपको रिजेक्शन हो जाता है और कई जगह आपको स्वीकार भी करते हैं, आपको एक्सेप्ट भी करते हैं। और लोग पूछते हैं आपका फैक्ट्री सेटअप कहाँ है, है ना, तो बताते हैं कि सर हम लोग ट्रेडिंग है, ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग कंपनी है और बहुत जल्दी हमारा मैन्युफैक्चरिंग सेटअप भी होने वाला है। बहुत सारे लोग आपको रिजेक्ट कर देंगे, बहुत सारे एक्सेप्ट कर लेंगे। तो हमें तो वो लोग चाहिए थे जो प्रपोज प्लान पर पैसा लगा सकते हैं, जो हमें एक्सेप्ट करते हैं। उसके बाद मीटिंग एट their office. हम क्लाइंट्स, क्योंकि हमारा खुद का कोई ऑफिस सेटअप नहीं था, हमारा खुद का मैन्युफैक्चरिंग सेटअप नहीं था, तो हमारी टीम लोग, टीम के लोग बात करते थे, अपॉइंटमेंट फिक्स करते थे और क्लाइंट के यहाँ खुद मिलने जाते थे। आज आप देखिए दो तरह से लोग आते हैं कि शोरूम पर आते हैं, विजिट करते हैं, या शोरूम्स को एग्जीक्यूटिव को बुलाते हैं और विजिट करवाते हैं अपने यहाँ। तो हमें पता था कि हम जाकर मिलेंगे तो ज़्यादा तरीके से हम प्रभावशाली तरीके से बात कर पाएंगे। फिर उनकी ज़रूरत के हिसाब से चीज़ों को समझना, वो एक अलग बात है कि भाई क्या कंज्यूमर की रिक्वायरमेंट है, कैसा डिज़ाइन बनेगा, सब कुछ समझने के बाद सेल्स की डील क्लोज करना। अब क्योंकि हमारा खुद का सेटअप नहीं था, बंदा कहता रहा ठीक है फिफ्टी परसेंट एडवांस तो दे दूंगा, फोर्टी परसेंट जब दूंगा जब मटेरियल आ जाएगा, और टेन परसेंट जब दूंगा जब सारा काम कंप्लीट हो जाएगा। तो हमें पता रहा है कई बार पॉसिबिलिटी क्या होती है, लास्ट के टेन परसेंट क्लाइंट लटकाने की कोशिश ही करता है। कोई बात नहीं, हमारे प्रॉफिट प्रोडक्ट में इतना मार्जिन था कि हम वो कवर कर सकें। और उसके बाद जैसे ही ऑर्डर हमें मिला, अब दुनिया के बड़े से बड़े मैन्युफैक्चरर उनको मटेरियल देने के लिए तैयार हैं जिनके पास सेल्स है। क्यों? क्योंकि प्रोडक्शन होता ही इसलिए ताकि माल को बेचा जा सके, और बेचने वाला हमेशा राजा होता है। और हमें पता था कि हमने इस बिजनेस में जो किंग है ना, उस टॉपिक पर काम किया, और वो है सेल्स। और सेल्स पर काम करने के बाद हम क्या करते रहे, जैसे ही हमने ऑर्डर क्लोज किया, क्लाइंट से एडवांस लिया, मान लीजिए मैंने कोई आठ लाख का कोई प्रोडक्ट किचन मॉडुलर किचन बेचा, तो फिफ्टी परसेंट चार लाख रुपए उसने मुझे एडवांस दिया। क्योंकि कंपनी पहले से है, वर्चुअल प्रेजेंस पहले से है, सेटअप ऑफिस है, तो वहाँ पर हमने कहा कि सर आप हमें चेक दो। क्लाइंट ने ऑर्डर प्लेस किया और जैसे ही ऑर्डर प्लेस किया, हमने वेंडर से, सप्लायर से मटेरियल लेकर क्लाइंट के यहाँ लगाना शुरू किया। दोस्तों मेरी सफलता के पीछे एक सबसे बड़ा जो रास्ता ना, वो यही है कि हमने सबसे ज़्यादा जो फोकस किया वो सेल्स पर फोकस किया। दूसरा, आपके वेंडर अगर बढ़िया है ना, आपके सप्लायर बहुत बढ़िया है, तो आप ज़िंदगी में हमेशा आसानी से जीत सकते हैं, बशर्ते आपको सेल करने की कला आनी चाहिए। और तीसरा, आप जब बेस्ट क्वालिटी मटेरियल देते हैं तो वेंडर हमेशा आपको रेफरेंसेस भी देता है, उसका फॉलोअप भी हमने करना शुरू किया। और चौथी इंपॉर्टेंट बात कि जब आप अपने प्रॉफिट को री इन्वेस्ट करते हैं ना बिजनेस में, तभी वो ग्रोथ पर जाता है। और हमने यही किया, हम सेल करते चले गए, प्रॉफिट जनरेट करते चले गए और धीरे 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 पैसा इकट्ठा करना शुरू कर दिया। क्योंकि मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट था, मुझे अपना खुद का मैन्युफैक्चरिंग सेटअप लगाना है। और जब मैंने बहुत अच्छा सेल्स वॉल्यूम जनरेट कर लिया, आज वेंडर के लिए मैं किंग बन गया कि वेंडर कहता रहा भाई अगर हम डॉक्टर Amit Maheshwari को मेटल देना शुरू कर देना तो हमारा भी बिजनेस बहुत बढ़िया हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास सेल्स की पावर थी। क्योंकि मैं जानता था कि इंस्टीट्यूट में कैसे फ्रेंचाइजी, डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर नेटवर्क बनाया जाता है, और वो सारा अनुभव मैंने अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट किया। मुझे पता था अगर फंड नहीं है तो भी बहुत सारे बैंक्स, बहुत सारे वेंडर्स, बहुत सारे इन्वेस्टर्स, बहुत सारे प्राइवेट फाइनेंसर्स आपको पैसा दे सकते हैं अगर आपके प्लान में है दम। फाइन। तो हमने क्या किया, सेल्स वॉल्यूम को बढ़ाया और उसके बाद फंडिंग और लोन के लिए लोगों को अप्रोच करना शुरू किया। अब जब आप किसी को अप्रोच करते हैं ना, मेरी बहुत सारी वीडियो स्टार्टअप फंडिंग के ऊपर, लोग समझते हैं कि थियोरेटिकल वीडियोस हैं यार, इससे क्या समझ में आएगा। मैंने अपनी लाइफ का प्रैक्टिकल अनुभव उन वीडियोस में बताया है। मैंने पूरा प्रपोज्ड प्लान बताया, बनाया कि मुझे इतना लैंड चाहिए, इतनी मशीनरी, इतना सेटअप, इतना इंफ्रास्ट्रक्चर, इतनी वर्किंग कैपिटल, और मेरे पास इन सब के लिए इतना बड़ा सेल्स वॉल्यूम है।
क्यों? क्योंकि जितना ज़्यादा पेपर वर्क आप सही तरीके से करेंगे उतने प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स आपके पास होंगे, और जितने प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स होंगे उतनी अच्छी सेल और उतनी अच्छी फंडिंग के लिए आप अप्रोच भी कर पाएंगे। हमने अपना प्रोजेक्ट प्लान बनाया और अपनी इनकम को और अपनी सेविंग को जो भी मेरे पास थी उस पर दाव लगाने का जो समय था वो आ चुका था, क्योंकि सेल्स वॉल्यूम मेरे पास था। ध्यान रखिए, बड़े से बड़ा खतरा आप लेने के लिए तैयार है अगर आपको पता है कि पीछे बैकअप है तो। तो बैकअप मेरे पास था सेल्स का, है ना। तो उसके बाद हमने क्या किया, अपनी खुद की सारी सेविंग, मेरी एक छोटी सी प्रॉपर्टी थी उसको सेल कर दिया, वो पैसा, और फिर प्राइवेट वेंडर से मैंने लोन ले लिया। कहते हैं ना कि बैंक आपको एकदम से लोन नहीं देता क्योंकि पास्ट परफॉर्मेंस नहीं है, तो क्या फ़र्क पड़ता है, प्राइवेट वेंडर तो देते हैं ना। <clears throat> और अगर आपको हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट पे दे भी रहे हैं तो आपको पता है आपके बिजनेस में या आपके अंदर कितना कॉन्फिडेंस है कि आप अच्छे से बिजनेस कर सकते हैं। तो मैंने वहाँ पर प्राइवेट वेंडर से लोन लिया, फैक्ट्री को मैंने रेंट पर लिया, और रेंट पर लेने के बाद सेकेंड हैंड मशीनरीज सर्च करना शुरू कर दिया। मुझे कई जगह से ऐसे फैक्ट्री सेटअप मिले जो सेल्स की वजह से नहीं चल पा रहे थे, तो उनकी मशीन्स को मैंने ख़रीदा, अपना सेटअप तैयार किया और पूरा का पूरा फोकस सेल्स को बढ़ाने पर लगा दिया। अपना खुद का शोरूम सेटअप बनाया पहला, और उसके बाद फ्रेंचाइजी, डीलर, डिस्ट्रीब्यूटर, बिजनेस को बी टू बी में लेता चला गया। क्योंकि बी टू सी जब आप सेल करते हैं ना तो वो सेल एक बार होती है, या आपको रिपीट ऑर्डर मिल जाएगा या रेफरेंस मिल जाएगा। लेकिन बी टू बी करते हैं ना तो वो रेकरिंग रिवेन्यू मॉडल है, जहां पर आप आसानी से लोगों से जुड़ सकते हैं और रेगुलर काम कर सकते हैं। मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट, मेरी सेकेंड हैंड मशीनरीज मैंने सब इंस्टॉल की, रेंटेड फैक्ट्री थी, धीरे धीरे सेल्स बढ़ाते गए, बिजनेस का पैसा बिजनेस में लगाते चले गए। और क्योंकि मैं ये बात मानता था कि अगर मैं कहीं जॉब भी करता ना तो कोई मुझे कितनी सैलरी देता, पचास हज़ार, एक लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, तो मुझे उतने ही पैसे चाहिए मेरे बिजनेस से, और बाकी सारा पैसा मुझे इन्वेस्ट करना है मेरे बिजनेस में। मैं अपनी इनकम का सिर्फ उतना पैसा जितना मैं सैलरी लेने का हकदार था उतना ही पैसा मैं लेता था और बाकी सारा इन्वेस्ट कर देता था अपने बिजनेस में। अब यहाँ आपका एक प्रश्न होगा कि आपके बिजनेस में आपकी सैलरी कितनी होगी, तो ध्यान रखिएगा आपकी कंपनी में सबसे हाईएस्ट पेइंग एम्प्लॉय जितने का है ना उसमें बीस परसेंट और जोड़ लो, उतनी आपकी सैलरी होनी चाहिए। ये कड़वी बात है, अगर आपके यहाँ पंद्रह हज़ार का एम्प्लॉय है ना हाईएस्ट सैलरी का, तो आपकी ज़्यादा से ज़्यादा सैलरी बीस हज़ार होनी चाहिए, है ना। ऐसा तो नहीं होगा कि कंपनी में अगर आप वर्किंग हैं तो आपकी सैलरी है पाँच लाख रुपये और सबसे लास्ट जो नेक्स्ट जो एम्प्लॉय है उसकी दस हज़ार रुपये, है ना। तो मैंने ये डिसाइड किया कि मुझे सिर्फ उतने ही पैसे चाहिए जितने पैसे एज ए सैलरी मुझे कोई देता, दस पंद्रह बीस परसेंट एक्स्ट्रा ले लिया और पैसा इन्वेस्ट करता चला गया। धीरे धीरे पैसा इन्वेस्ट करता चला गया, एक साल की फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन बनने लगी, बैंक स्टेटमेंट अच्छी बनने लगी, अच्छा मेरे पास सेल्स वॉल्यूम था, अच्छे मेरे पास डीलर नेटवर्क बन गया, फ्रेंचाइजी नेटवर्क बन गया। फिर <clears throat> हमने फोकस किया सेल, सेल एंड सेल, और जैसे जैसे सेल बढ़ती चली गई मेरी इनकम बढ़ने लगी और उस इन्वेस्टमेंट, उस इनकम में से सिर्फ सैलरी घटाने के बाद मैं री इन्वेस्ट करता चला गया। मैंने अपना खुद का Factory लैंड खरीदा, एक ऐसा लैंड जो मेरे सपने में था, जो मैं मूवीज़ में देखता था कि फैक्ट्री के अंदर गाड़ी जाती है, मालिक की फैक्ट्री के अंदर गाड़ी जाती है, मटेरियल अपलोड की और आ, मतलब अपलोड और डीलोड करने के लिए जितनी भी गाड़ियाँ लगती हैं, लॉरीज लगती हैं, सब अंदर लगती हैं। धीरे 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 वो मेरा प्लान पूरा होने लगा और मॉड्यूलर किचन बिजनेस में वो छोटी सी कंपनी जो ज्ञान ओवरसीज़ के नाम से केवल प्रपोज्ड प्लान से मैंने शुरू की थी, उस कंपनी को हमने रीनेम किया और फिर हमारी कंपनी का नाम हुआ मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड। आज मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड पूरे भारत में 40 से ज़्यादा शोरूम, इंक्लूडिंग जो नए बन रहे हैं मिला के वो चल रहे हैं। 150 से ज़्यादा डीलरशिप शोरूम हम चला रहे हैं, 23,000 से ज़्यादा एसोसिएट पार्टनर हैं, 1500 से ज़्यादा हमारे एफएलबी पार्टनर हैं और ऐसे करते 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 ये एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री बन गई। फिर हमने लेटेस्ट और एडवांस मशीन्स खरीदी, क्योंकि जितना बेहतर मैन्युफैक्चरिंग सेटअप होगा, जितना एडवांस सेटअप होगा, उतना प्रोडक्शन फास्ट होगा और जितना प्रोडक्शन फास्ट होगा उतना कॉस्ट कम हो जाएगा और कॉस्ट कम होगा तो आपका प्रॉफिट बढ़ेगा और या आप प्रॉफिट बढ़ा सकते हैं या अपने क्लाइंट को ज़्यादा बेनिफिट दे सकते हैं, डिस्काउंट दे सकते हैं, स्कीम्स दे सकते हैं। और उसके बाद हमने सेटअप ऑफ प्लांट किया और फाइनली मैंने अपनी लाइफ में वो अचीव किया जिसका ड्रीम मैंने देखा था, सोचा था और प्रपोज्ड प्लान से आगे बढ़ने का निर्णय किया था। आज पूरा का पूरा मैन्युफैक्चरिंग सेटअप हमारा अपना है और आज हम पूरे इंडिया में एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी स्टोर बारह पंद्रह सौ स्क्वायर फीट से लेकर पाँच हज़ार स्क्वायर फीट तक का बनाते हैं। जैसे ये एक एक्सक्लूसिव स्टोर है, ये एक एक्सक्लूसिव स्टोर है। और मेटास ओवरसीज लिमिटेड के यूट्यूब चैनल पर आप बहुत सारे वीडियोस देख सकते हैं, जहां मेरे लगभग चालीस ज़्यादा शोरूम वीडियोस के माध्यम से वहाँ दिए हुए हैं। मेरा पूरा मैन्युफैक्चरिंग सेटअप, पूरी फैक्ट्री, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, सबके वीडियोज़ वहाँ पर अपलोडेड हैं। आज मेटास ओवरसीज़ लिमिटेड पूरे इंडिया में dealer, franchisee, associate partner, FLB और बीआरपी पार्टनर्स के साथ मिलकर बिजनेस करती है। अगर आप भी एक बहुत बड़ा विज़न रखते हैं तो ज़रूरत है उस विज़न पर विश्वास करने की, प्रपोज्ड प्लान के तरीके से अपने टाइम को इन्वेस्ट करने की और जो टाइम आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उसका बेस्ट यूटिलाइजेशन लेने की, या और आसान तरीका क्या होता है, एक एस्टेब्लिश्ड ब्रांड के साथ जुड़कर अपने सपनों को साकार करने की। क्यों? क्योंकि अगर मुझे मार्गदर्शक कोई मिलता तो शायद मेरी जीवन का लगभग 10-12 साल का जो समय मैंने इस पूरे सेटअप इंडस्ट्री को सेट करने में लगाया वो नहीं लगता। आज एक फ्रेंचाइजी, एक डीलर या एक एफएलबी पार्टनर, एसोसिएट पार्टनर जब हमारे साथ काम करता है तो जो 12 साल का पूरा अनुभव और पूरा सेटअप उसको सिंगल डे से मिलना शुरू हो जाता है। अगर आप भी फ्रेंचाइजी या डीलरशिप के बारे में जानना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ऐसे किया था मैंने अपने सपनों को साकार, और यदि आपके सपनों में है दम तो आपको आगे बढ़ने का मौका देंगे हम। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूँ। जय हिंद, जय भारत।